Hey guys welcome back to my YouTube channel BONDING HUB. तो फ्रेंड्स आइए आज हम लोग डिस्कस करेंगे CENTRAL UNIVERSITY OF PUNJAB में एम फिल PHD के कौन-कौन से COURSES किन सब्जेक्ट्स में आप कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आप चैनल पर नए हैं तो like comment share and subscribe कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपको अपडेट मिल सके। तो फ्रेंड्स आप लोग स्क्रीन पे देख रहे होंगे काफ़ी इंटरेस्टिंग पिक्चर्स जो है स्क्रॉल कर रहा है। तो फ्रेंड्स किसी भी यूनिवर्सिटी का जो एन आई आर एफ रैंकिंग होता है वही डिसाइड करता है कि यूनिवर्सिटी का स्टेटस क्या है। तो फ्रेंड्स जो 2021 में एन आई आर एफ रैंकिंग मिला था वो एटी फोर्थ मिला था CENTRAL UNIVERSITY OF PUNJAB को। तो सोच सकते हैं फ्रेंड्स काफ़ी जो है अट्रैक्टिव, यूनिक और प्रीमियम इंस्टीट्यूट है इंडिया का। तो फ्रेंड्स आज हम लोग बेसिकली बात करेंगे PHD के जो सब्जेक्ट्स हैं, यानी किन किन सब्जेक्ट से आप PHD कर सकते हैं, यहाँ पे रिसर्च कर सकते हैं, या क्योंकि यहाँ पे लैब जो है काफ़ी मतलब आधुनिक और काफ़ी जो है अट्रैक्टिव इंस्ट्रूमेंट है यहाँ पे फ्रेंड्स। तो यहाँ पे रिसर्च करने का बहुत ही एक अवसर है। तो फ्रेंड्स आइए हम लोग देखते हैं कौन-कौन से सब्जेक्ट्स से आप कर सकते हैं। तो जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है PHD programs, PHD name, program name. तो फ्रेंड्स PHD इन बॉटनी से आप कर सकते हैं, PHD इन जूलॉजी से कर सकते हैं, PHD in chemistry, PhD in biochemistry, PhD in microbial science से कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स रिसर्च का जो है टाइमिंग जो होता है फिक्स नहीं होता है कि आप चार साल में रिसर्च को ख़त्म कर देंगे, लेकिन मिनिमम जो टाइम होता है रिसर्च का वो चार साल होता है फ्रेंड्स। तो चार साल से आप एक्सटेंड भी हो सकता है, ये डिपेंड करता है आप लोग के रिसर्च प्रोजेक्ट पे, यानी रिसर्च टॉपिक जो है कहाँ तक टाइम को एक्सटेंड करती है तो उस पर डिपेंड करता है। तो फ्रेंड्स इस यूनिवर्सिटी में जो इंस्ट्रूमेंट है या जो आधुनिक तकनीकें या फिर आधुनिक व्यवस्थाएँ यहाँ पे हैं काफ़ी मतलब आधुनिक है, क्योंकि यहाँ पे जो रैंकिंग जो मिला हुआ है एन आई आर एफ रैंकिंग, वो स्टेटस जो है आपको रिसर्च कैसा हो रहा है यूनिवर्सिटी में, डिपार्टमेंट में, उसी के डिपेंडेबल पे ये एन आई आर एफ रैंकिंग जो है आपको तय की जाती है। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं आप लोग। नेक्स्ट जो है हमारा COURSES जो है PHD in microbial science, PhD in computer science and technology, PhD in mathematics में आप रिसर्च कर सकते हैं, PHD इन फार्मास्यूटिकल साइंस यहाँ पे आप PHD कर सकते हैं, PhD in physics, PhD in education, PhD in environmental science, PhD in geography में भी आप PHD कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी सारे आपको ऑप्शंस हैं सब्जेक्ट्स के डिफरेंट डिफरेंट, यहाँ तक कि आपको फार्मास्यूटिकल साइंस में भी PHD कर सकते हैं। तो ये फ्रेंड्स काफ़ी यूनिक कोर्स रहा है यहाँ पे, क्योंकि कई सारे सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में PHD इन फार्मास्यूटिकल साइंस नहीं मिलती हैं, लेकिन इस यूनिवर्सिटी में जो है ऐसे COURSES को दी हुई है कि आप यहाँ से भी PHD कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये जो यूनिवर्सिटी है काफ़ी अट्रैक्टिव है फॉर इंटरनेशनल स्टूडेंट्स या नेशनल स्टूडेंट्स, क्योंकि इस यूनिवर्सिटी का जो स्थापना हुआ था उद्देश्य से कि ऐसी COURSES को डिज़ाइन किया जाए जो कि यूनिक हो। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं यहाँ पे कौन कौन से सब्जेक्ट से आप लोग कर सकते हैं। आगे हम लोग आते हैं कि कौन कौन से और डिफरेंट सब्जेक्ट से आप लोग PHD कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो जैसा कि आप लोग स्क्रीन पे देख रहे हैं, PhD in political science, PhD in human genetics, PhD in molecular medicine, PhD in economics से आप लोग PHD कर सकते हैं, PhD in mass communication and media studies. ये इंपॉर्टेंट यहाँ पे टॉपिक है फ्रेंड्स कि PhD in mass communication से भी आप PHD कर सकते हैं। कई यूनिवर्सिटी में तो यहाँ पे मास्टर्स भी नहीं होता है, बट ये यूनिवर्सिटी जो है PHD कराती है यहाँ पे mass communication and media studies पे। और PhD in commerce, next हमारा जो सब्जेक्ट है PhD in Punjabi, PhD in Hindi. तो फ्रेंड्स देख सकते हैं ये जो लैंग्वेज है PhD इन पंजाबी, ये आप लोग सोच सकते हैं कि क्योंकि ये यूनिवर्सिटी जो है आपको बेसिकली पंजाब में ही भटिंडा में स्थित है, तो इसीलिए ये जो है PhD इन पंजाबी कराती है। तो, तो फ्रेंड्स ने ये था हमारा सारा सब्जेक्ट जिससे आप लोग PHD कर सकते हैं। तो नेक्स्ट टॉपिक में हम लोग मिलेंगे कोई आधुनिक टॉपिक के साथ, तब तक के लिए देखते रहिए फ्रेंड्स। अगर चैनल पर नए हैं तो like, comment, share and subscribe कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपको अपडेट मिल सके। तब तक के लिए फ्रेंड्स वीडियो को देखते रहिए।